Hello friends, welcome back my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको स्लीव्स की cutting and stitching करना बताऊंगी। इसके लिए मैंने एक पेपर लिया है और पेपर को डबल फोल्ड कर लिया है। इस साइड हमारी मोहरी साइड है, इस साइड हम स्लीव्स की आर्म होल की cutting करेंगे। हमारी स्लीव्स की लेंथ तैयार नौ इंच है, जिसके लिए हमने दो इंच का बॉर्डर अलग एक्स्ट्रा तैयार कर लिया है। स्लीव्स मार्क हम सात इंच पर लगाएंगे। एक इंच हम स्लीव्स का एक्स्ट्रा मार्जिन लेके चलेंगे। इस निशान को हम सीधा स्ट्रेट लाइन खींच लेंगे। आठ इंच हमारे स्लीव्स के आर्म होल हैं, हम आठ इंच पर एक मार्क लगा देंगे। मोहरी हमारे ग्यारह इंच है, हाफ करते हुए साढ़े पाँच इंच पर हम एक मार्क लगा देंगे। डेढ़ इंच हम एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए रखेंगे। साढ़े तीन इंच हम आर्म होल की गोलाई के लिए मार्क लगा देंगे। ढाई इंच हम इस साइड से निशान लगा देंगे। इस तरह से हम सिंपल स्लीव्स की तरह स्लीव्स ड्रॉ कर लेंगे। मोहरी के एक्स्ट्रा मार्जिन वाले निशान को हम तिरछा निशान लगा लेंगे। डेढ़ डेढ़ इंच हम एक्स्ट्रा मार्क लगा देंगे, जो हमारे स्लीव्स में प्लेटेड के लिए यूज होगा। इस निशान को हम तिरछा करते हुए स्लीव्स की शेप ड्रॉ कर लेंगे। स्लीव्स की लाइन ड्रॉ करते हुए हम स्लीव्स की cutting कर लेते हैं। इस तरह से हमने स्लीव्स की cutting कर ली है। स्लीव्स के बीच में हम कट का निशान लगा देते हैं। मोहरी साइड हम दो इंच पर एक मार्क लगाते हैं और इस मार्क को तिरछा करते हुए इसकी cutting कर लेंगे। इस तरह से हमने cutting कर ली है। इस साइड हम बीच में एक कट का निशान लगा देंगे। स्लीव्स को ओपन करते हुए स्लीव्स के बीच से हम दो दो इंच पर दोनों साइड मार्क लगा लेते हैं, जिससे हम स्लीव्स में बीच से प्लेटेड डाल सकते हैं। इस तरह की cutting हम अपने फैब्रिक पर कर लेते हैं और दो इंच की हमने अपनी पट्टी तैयार कर ली है। फैब्रिक पर भी हमने दो दो इंच पर स्लीव्स के बीच में निशान लगा लिया है, जिससे हम प्लेटेड आसानी से डाल सकते हैं।
इस तरह से हम अपनी प्लेटेड स्लीव्स के दोनों साइड डाल लेते हैं। तो फ्रेंड, इस तरह से हमने स्लीव्स के दोनों साइड प्लेट डाल ली है। अब हम अपनी दो इंच की पट्टी जो तैयार की थी उन्हें तिरछा करते हुए सिलाई चला देंगे और बी की शेप दे देंगे। इस तरह से हमने अपनी पट्टी तैयार कर ली है। स्लीव्स की मोहरी साइड हम बीचा बीच रख लेंगे और पट्टी को बीच में रखते हुए हम दोनों साइड से पट्टी को स्लीव्स पर अटैच कर देंगे। आप चाहें तो इसकी जगह अपने मैचिंग का सलवार का या पजामे का कपड़ा भी अटैच कर सकते हैं, या इसकी जगह आप रेडीमेड लेसेज का यूज भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने अपनी पट्टी को स्लीव्स पर अटैच कर लिया है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी स्लीव्स तैयार हो, हो गई है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने अपनी स्लीव्स की cutting और stitching बड़ी आसानी और सिंपल तरीके से कर ली है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.